लालची आदमी की कहानी। एक बार एक छोटे से शहर में रामू नाम का आदमी रहता था। वह बहुत ही धनी था, लेकिन इसके बावजूद भी वह बहुत लालची था। उसकी लालसा का कोई अंत नहीं था। उसे सोना की वस्तुएं काफ़ी पसंद थी और अपनी बेटी को किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। एक दिन उसे एक चुड़ैल दिखाई दी। जब वो उसके पास आया तो उसने देखा कि पेड़ की कुछ शाखाओं में चुड़ैल के बाल फंस गए। वह मदद के लिए चिल्ला रही थी। रामू ने चुड़ैल की मदद की और चुड़ैल उन शाखाओं से आज़ाद हो गई। लेकिन चुड़ैल ने उससे उसकी एक इच्छा बताने को कहा। वह सोचने लगा और आसानी से अमीर बन सकता है। चुड़ैल ने उसे एक इच्छा की पूर्ति करने का मौका भी दिया। ऐसे में उस लालची आदमी ने कहा कि जो कुछ मैं छूऊं वह सब सोना हो जाए। बदले में ये इच्छा को भी उस चुड़ैल ने पूरी कर दी। इच्छा भी पूर्ण हो गई। तब वो लालची आदमी अपनी पत्नी और बेटी को अपनी इच्छा के बारे में बताने के लिए घर भागा। उसने हर समय पत्थरों और कंकड़ को छूते हुए और उन्हें सोने में परिवर्तित होते देखा, जिसे देखकर वो बहुत ही खुश भी था। उसकी बेटी उसका अभिवादन करने के लिए दौड़ी। जैसे ही वह उसे अपनी बाहों में लेने के लिए नीचे झुका, वह एक सोने की मूर्ति में बदल गई। ये पूरी घटना अपने सामने देखते ही उसे अपनी गलती का एहसास हुआ और रामू जोर जोर से रोने लगा और अपनी बेटी को वापस लाने की कोशिश करने लगा। उसने चुड़ैल को खोजने की काफ़ी कोशिश करी, लेकिन वो उसे कहीं पर भी नहीं मिली। उसे अपनी मूर्खता का एहसास हुआ, लेकिन चुड़ैल उसे मिल गई। वह चुड़ैल को देखकर रोने लगा। चुड़ैल ने कहा कि हो गई इच्छा पूरी। उसने रोते हुए बात बताई। चुड़ैल ने शक्ति वापस ले ली और रामू की बेटी ठीक हो गई। रामू को एहसास हुआ कि लालच बुरी बला है। रामू ने उस दिन से जनसेवा शुरू कर दी और बहुत खुश भी रहने लगा। सीख, ज़्यादा लालच हमें अंधकार की ओर ले जाता है। इंसान को लालच नहीं करना चाहिए।